साथियों, आज भारत के पास न केवल दुनिया के नौले सेंटर बनने का, बलकी स्कील केपिटल बनने का सामर्त भी है। आज भारत के पास सक्षम युवाओं के बड़ी तादाद है, हमारे युवाओं के पास स्कील भी है, बैल्यू भी है और काम करने के लिए जरूरी जज़बा और इमानदारी भी है। भारत की ये स्कील केपिटल दुनिया के विकास का एंजिन बन सकती है। भारत में उपस्तित युवाओं के साथ ही भारत की प्रात्विक्ता वो प्रवासी युवा भी है, जो भारत से जुड़े हैं। हमारे नेक जनरेशन युवा जो विदेश पे जन में हैं, वही पले बड़े हैं। हम उने भी अपने भारत को जानने समझने के लिए कई अउसर दे रहे हैं। नेक जनरेशन प्रवास युवाओं में भी भारत को लेकर उच्छा बढ़ता चला जा रहा है। वो अपने माता-पिता के देश के बारे में जानना चाहते हैं। अपनी जड़ों से जुड़ना चाहते हैं। यह हम सब की जिम्मेदारी हैं कि हम युवाओं को नवकेवल देश के बारे में गहराई से बताएं। बलकि उन्हें भारत दिखाएं भी पारंपारिक बोथ और आधुनिक नजर के साथ ये युवा फ्यूचर वर्ल को भारत के बारे में कहीं ज्यादा प्रभावी डंग से बता पाएंगे जितनी युवाओं में जिग्याशा बढ़ेगी उतना ही भारत से जुड़ा परियटन बढ़ेगा भारत से जुड़ी रिसर्च बढ़ेगी भारत का गवरों बढ़ेगा ये युवां भारत के विभिन परवों के दोरां प्रसित मेलों के दोरां आ सकते हैं या फिर बुद्ध सरकीर, रामा एंड सरकीर का लाप उठा सकते हैं वो आजादी के अमरत महोसों के तहद होरे कारकमों में भी जुड़ सकते हैं